गाई आज हम आचुके हैं बलेंग शेर के सबसे बड़े पार्क मलका पार्क में और यह रोड जो है यह शानल डिशे आ रही है और काल्याम की तरफ जा रही है और इसी के सामने यह हपल बसी स्टेंड है जो प्राइवेट बसी स्टेंड है और धरी जाएंगे आगए तो इसले एक छोटा गेट पढ़ेगा और यह चोटी इसी पार्किंग है इसके बाद में यह एक और गेट पढ़ेगा जो की मलका पार्क का दूसरा गेट कह सकते हैं गांधी दौवार यह बुलेंच शेयर का सबसे बड़ा पार्क है यह हम गांधी तुबार आ गए और यहां से मैं अंदर जाने वाना हुआ यह यहां पर इधर गुशने के बाद में राइट हैंड पर यह उपन बच्चों के लिए यह खेलने के लिए पार्क है और यहां पर यह बच्चों को जूलने के लिए या उपन जिम भी कह सकते हैं यह बच्चा देखो कर रहा है अपनी एक्सराइज जो ऐसी तो आज मैं इस पूरे पार्क में आपको गुमाने वाला हूँ और यहां से सीधर में निकलेंगे काल्याम की तरफफ़ाइज दिएज तरह चला जाता है और काल्याम की तरफ यह पीछे जगे जगे एक पार्क छोटे छोटे पार्कों में कनवर्ड हैं जहां पर राग पेड़ों के नीचे बैठ सकते हैं और मैं आपको तो यह पार्क सीधा रास्ता इधरी चला जाएगा और अब हम चलते हैं इधरी गास्ते को देखते हुआ आ गया की तरफ यहाँ पर सामने काल्याम सवराया है और यहां से काल्याम सवरायस है सीधा मैं गेट और बड़ा गेट यह पर है और यह गेट बंद है यह अब भी दर से जाएगा तो दीवार पूद करी जायता इसलिए म मैं आपको जिखा दूँ यह गेट बंद है तो इसलिए मैं बाहर से यह आपको दिखा रहा था और यही मलका पार्क का मैन गेट है मैं पार्क के अंदर ही था और मैं आज माइक वाएक हैनी फॉन सी शूट कर रहा हूं तो यार अन वीजूवल वॉइस बहुत जाद आएंगी तो थोड़े मैनिज करो कि इधर यह तीन रास्ते जा रहे हैं यह इधर एक रास्ता इधर से जा रहा है एक रास्ता यह एक रास्ता इधर से जा रहा है और एक रास्ता इधर से जा रहा है और यह मिडिल से जा रहा रास्ता जितर से में आया था तो हम इसी रास्ते चलेंगे आपको डिफाइन कर र में एक फवारा लगा हुआ है जो यहां से तो बहुत ही कम दिखेगा वो चमक रहा है अपको तो वहां चलते हैं और उसके बाद में पीछे इसके गांदी जी की मूर्ती लगी हुई है तो इसे मलका पार्क कहते हैं यो बुलेंचर में सबसे बड़ा पार्क है तो मैं अब इस सबस्क Liebn यह देख हो आप सीच एन है नहीं पार के आए यहां से लो बनीविboys हवाह में बैटते हैं और यहां पर बहुत सारे अपस्छे कौलिज टाइम में हम भी बैठा करते थे और यहां पर कुछ लोग ताइम में भी बैठे हैं यहां पर प्स्छ लोग किखललु आ सा已經 लड़के मौज मस्ति करते हैं और यहां पर बोमने के लिए आते हुझ कि यहाँ पर काफी बड़े बड़े पीड़ पह वगएरा हैं चार यह पीछे काफी बड़े बड़े पार्क में जो फुलवाडी से कनवर्ड हुआ है तो कई पेपार्क बने हुए हैं और अब में जश्ट पीछे मेरे इस पहुंच जाएंगे फवारी की तरफ जो यहां के इसमें पार्क मिडिल में फवारा लगा हुआ है जो अब मैं दिखाऊंगा आपको यहां ते चार रास्ते का नुड़ जाती है यहां पर मलका पार्ग का मिड़ पॉइंट आ जाता है तो इसे हम मिडल भी बोल सकते हैं दो रास्ते पीछे हैं दो रास्ते ही हैं यही मलका पार्ग का मिड़ेन है और अब हम यहां स्वारे के पास पहुंचे होगे हैं तो इसे हम प्रूगे को यहां पर त्वारे के अंदर बंदर बैठा हुआ है और यहां पर पानी वानी पी रहा होगा और यह गांदी जी की सामने मूर्ती लगी हुई है यह काफी अच्छा है देखो काफी पुराना है लेकिन यहां पर जब हम आते थे तब भी ऐसा था लेकिन किरिल वगेरा नहीं थी और टेल्स वगेरा नहीं थी लेकिन यह भी टेल्स वगेरा लगा दी गई है और यह देखो यह थोड़ा और मॉडिफाई हो चुका है यह भी पार्क है और यहां पर फुरारे लगे हुई है यह देखो काफी आकर सक नजार आया यहां पर और गाई यह यहां पर मिडिल कह सकती है इस पार्क का यह बुलेंग शेर के अंदर और बुलेंग शेर के बीचों बीच है यह पार्क से मलका पार्क के नाम से के बोला जाता है बट इसके मलका यहां पे कभी हुआ करती थी, अब यहां पे गांदी जी की मूर्ती लगा दिया है, जहां पे मलका की मूर्ती हुआ करती थी, यह सामने ही मेरे फ्रेंड बिल्कुल जस्ट सामने ही है, यही आपको दिख रही होगी गांदी जी की मूर्ती, अभी उधस तरफ यहां से साफ नहीं दिख रही है बट उस तरफ चलेंगे आपको दिखाता हूँ और यह इसका मिडिल पॉइंट है आपको काफी अच्छा लगा होगा यहां पर गिरिल लगा दिये ताकि कोई अंदर गुशेना और रात में जब उजाला होता होगा तो यह जफवारे चलते हो तो काफी अच्छा लगता होगा यह नजारा और यहां पर यह खजूर के पेड़ वगैरा भी है काफी उच्छे उच्छे अज़ाई अब मैं दूसरी तरफ चल रहा हूं मैं जब मैं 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 वा खतामी तरफ yeका वा काफी तरफ रहा है कि जफ़ा झाल नान क्यातवी उच्छाम यहे तरह आज़गा उनामाम कि यहां पर आज पें तूसरे तरफ और यह मेरे पीछे देख रहे हो यह फुला हुआ जिम है लेकिन यहां पर यहां पर यहां पर पवाट किया हुआ है और यह ओपन जिम के नाम से है तो यहां पर यह पीचे दीवर्शा मंदध रही है और यहां पर पार्क पराबर में ही हैं यह यह लाइप्रेट Calling यह आज डिले की लाइप्रेट जहां पर यह दो धाधक जरां रहें और यह पीचे ओपन पार्क है जो की बंद है और फुरसों के लिए तो अब हम चलते हैं और पर ली तरफ आगे की तरफ तो अब मैं आपको दिखाऊंगा यहां पर वैसे काफी अच्छा मौसम हो रहा है और काफी बहतरी मौसम है तो यहां पर यह है पुरुष ओपन दिन यहां पर यहां पर वैसे कई जिम हो चुके हैं फिर से हम पार्क की तरफ आगे हैं और यह पारों की तरफ और यहां थे बिलुकुल जस्ट इनके फ्रेंट में यह गांदी जी की मूश ही लगी लिगी जा करके दिखाएंगे हम आपको और यह यह से ऊपर जाएगा यह बहुत प्राशिन बना हुआ है कहते हैं अंग्रेजों के जमानिका बना हुआ हैं और इस पर काफी अच्छी कला करतियां बनी हुई हैं और यह यहां पर गंटा गार है यह तो आपी दूर है चमकने को तो यह मैं आपको दिखाऊंगे काफी नूचा है और यह घंटा घर है तो यह अभी भी चालू पोजिशन में कह सकते हैं लेकिन पूरी तरह से तूटा हुआ है चारो तरफ बना हुआ है इसके घंटा सौरी वैसे चालू नहीं है अभी बंद पड़ा हुआ है जब हम कॉलिश टाइम में पढ़ते थे तब यह चालू था अभी यह बंद पड़ा हुआ है इसके बाद में काफी उचा बना हुआ हुआ है गंटा गर और यहां पर लोग ऐसी गुमते रहते हैं एक तरह से बढ़ यहां पिलेश कह सकते हैं ऐसे बुलेंग शहर के बीचों बीच बना हुआ है और अब मैं आपको दिखाऊ हुआ हुआ है यह कुरान जमान की वही पत्थर की सीडिया बन वही है यह जो मैं काफी देर से आपको बता रहा था यहां पर कभी मलका की तस्वीर हुआ करती थी प्लेंग शहर की मलका की लेकिन वो काफी पहले ही अटा दी गई थी अब आजादी के बाद से ही और अब यहां पर कांदीजी की तस्वीर लगी वही लिए और इसके चस्ट पीछे एक और ओपन जिम है और इसी की बराबर में पानी की टंकी भी है और यह जैसे कि अंग्रेजों की जमाने के बना हुआ है हम आपको दिखा दूं कि यह उपर काफी कि कारीगिरी की हुई है लेकिन यहां पर पुताई करके डख रखा है है और मूर्थी की बाद में बता रहा ह essa लगे हुई है और यहहां पर कुछ तिनोंने निर्माण कराइं यह कुछ तक्तिय लगी हुई है यह देखो जैसे कि काफी पुराने बने हुआ हैं अंग्रेजों के जमाने का बोलते हैं इसे बना हुआ तो यहां पे काफी सुन्दर पत्तर तरासकर बनाये गए हैं इसका डिजाइन और बहुत ही जे उस टाइम पर अब तो शाइद पत्तर भी यह बहुत पीला हो गया लेकिन यह आप देख सकते हैं जब यह पत्तर नए लगे होंगे तो कैसे अद्बुद लगते होंगे यह देखिए काफी बड़े बड़े पत्तरों में कारेगिरी करके बहुत अच्छे अच्छे फूल वगएर अत्रा से गए है यह गाई कि मैं आपको बता दू यह भी जगा है यह काफी सबसे पुरानी जगा है ओपन जिम के लिए और जब हम आते थे तो यहां पर एक दो जूला हुआ कर करने के लिए शिलाइट करने के लिए इस पर हमने बहुत ही पैंट और कपड़े फाड़े आपने पॉलिस्टाइब में क्योंकि यह यहां से यहां समझा करके रबटते थे और अब पीछे भी काफी बदल आवाज में है आपको दिखा दूँ यह कुछ कोलिज के लड़के मौझ मति कर रहे हैं पीछे देख रखते हो और यह अब यहां पर पूरा हो गया आपको दिखाने का यह फीछे मैं आपको दिखा दूँ यह यहां पर पीछे पानी की टंकी है लास्ट में यह यह बुलेंशेयर को कई जग पानी की सप्लाई करती है और अब सब काम हो चुके हैं तो मैंने दिखा दिया आपको बुलेंशेयर का सबसे बड़ा पार्क मलका पार्क जो की कांधी पार्क के नाम से मसूर है यह यहां पर सफेद गुलाब और काफी अच्छी फुलवाड़ यहां है पूरे पार्क में तो अब मैं आज को अपनी गाड़ी हो तरफ पीछे मेरी गाड़ी खड़ी है और यह पुलेंशेयर का सबसे बड़ा पार्क तो गाई अब आपको कैसा लगाए मेरा विलोग अगर अच्छा लगाए तो लाइक करें और अगर मेरे चैनल पे नहीं हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें बरहाबर में बैल आइकन का बटन दबाकर के आझ की और यार अगर विलोग अच्छा लगाए तो शेयर कीजिए मिलते हैं तब-टक नेश बिलोग में